यह कहानी मैंने कई लोगों के मुख से सुन रखी है और बताने वालों का तो कहना था कि यह कहानी पूरी तरह से सत्य है। इस कहानी को सुनकर आप लोग निर्णय लीजिए कि यह कहानी एक काल्पनिक घटना हो सकती है या वास्तव में ऐसा हो सकता है। वैसे भी संसार रहस्यों से भरा पड़ा है। जीवन में, समाज में, दुनिया में कुछ ऐसी बातें घट जाती हैं जो सत्य होकर भी असत्य लगती हैं, लेकिन जिसने खुद इन बातों को देखा और महसूस किया हो उसे किसी प्रमाण की आवश्यकता नहीं होती। वह न विज्ञान की सुनता है, न किसी और की बातों पर भरोसा करता है, उसे तो बस अपने आप पर भरोसा होता है। तो आइए अब देर न करते हुए आपको इस अद्भुत और रोमांचक कहानी की यात्रा पर ले चलते हैं। ऐसा नहीं कहा जा सकता कि इस घटना को घटे बहुत दिन हो गए हैं। यह घटना मेरे बचपन की है, यानी आज से लगभग तीस साल पहले की। हमारे जिले में एक बहुत नामचीन महाविद्यालय है। यह महाविद्यालय बहुत पुराना होने के साथ ही साथ आज भी अपनी गरिमा को बनाए हुए है और इसकी गणना सुप्रतिष्ठित शिक्षण संस्थानों में होती है। दूर दूर से बच्चे यहाँ शिक्षा ग्रहण के लिए आते हैं। इस महाविद्यालय में कई हॉस्टल हैं जिसमें मेधावी छात्र रहते हैं और पढ़ाई लिखाई में इस महाविद्यालय और अपने घर परिवार का नाम रोशन करते हैं। एक बार की बात है कि ओजस्वी नामक हॉस्टल में बिहार का एक लड़का रहकर पढ़ाई करता था। वह बहुत ही मेधावी और मिलनसार था। हॉस्टल में उसके साथ रहने वाले अन्य बच्चे उसे दुबे भाई दुबे भाई किया करते थे। दुबे जी पढ़ाई लिखाई में अन्य बच्चों की मदद करने के साथ ही साथ उनकी अन्य परेशानियों को दूर करने के लिए सदा तत्पर रहते थे। हॉस्टल में उनका बहुत ही मान सम्मान था। अपने सहपाठियों के साथ ही वे अध्यापकों के भी चहेते थे। उन्हें अपने कॉलेज से बहुत ही प्रेम था। उन्हें सुबह सुबह या शाम के समय कॉलेज में अपने साथियों के साथ घूमते हुए अक्सर देखा जा सकता था। एक बार की बात है कि दुबे जी अपने बड़े भाई की शादी में सम्मिलित होने के लिए पंद्रह दिन के लिए गांव गए। हॉस्टल के अन्य बच्चों ने उनसे कहा कि दुबे भाई जल्दी ही वापस आ जाइएगा। दुबे जी ने सकारात्मकता से सिर हिलाते हुए अपने सहपाठियों से विदा ली। उन्होंने शाम की बस पकड़ी और अपने गांव की ओर चल दिए। चूंकि उस समय उनके पास फोन आदि की सुविधा नहीं थी, इसलिए वे अपने सहपाठियों को अपने पहुंचने की खबर तुरंत नहीं दे सकते थे।
खैर, इधर हॉस्टल में दुबे जी की कमी तो सहपाठियों को खलती थी, पर उन्हें संतोष था कि पंद्रह दिन की ही तो बात है, फिर दुबे जी उन लोगों के साथ ही तो होंगे। आखिरकार वह पंद्रह दिन के समय की आयु पूर्ण हुई और दुबे जी का पदार्पण हॉस्टल में हो गया। पर यह पदार्पण कुछ अलग हटकर था, क्योंकि दुबे जी के चेहरे पर से पहले वाली मुस्कान गायब थी और साथ ही उनका मिलनसार रवैया भी। अब तो दुबे जी पूरे के पूरे बदले हुए नजर आ रहे थे। यहाँ तक कि आने के बाद ना ही वह अपने किसी सहपाठी या रूम पार्टनर से अच्छी तरह से बात किए और ना ही घर परिवार, शादी विवाह आदि की ही कोई बात बताई। एक दिन रात को खाना बनाते समय उनके रूम पार्टनर ने कहा कि दुबे जी, आज की रात आप जो बोलेंगे वही बनाऊंगा। तो ही कभी कभी दिन भर गायब भी रहते थे। एक दिन तो एक ऐसी भयावह रोंगटे खड़ी करने वाली घटना घट गई कि रूम पार्टनर बेचारा बीमार पड़ गया और छुट्टी लेकर एक हफ्ते के लिए उसे गांव जाना पड़ा। हुआ यह कि एक दिन सवेरे सवेरे रूम पार्टनर उठकर टहलने चला गया था। उधर ही कहीं से नीम की दातून तोड़ लाया था। उसने देखा था कि जाते समय तो दुबे जी अपनी खाट पर सोए थे, पर आने पर उसने पाया कि दुबे जी तो रूम में हैं ही नहीं। खैर, उसे लगा कि कहीं गए होंगे, अभी आ जाएंगे। उसके बाद वह कमरे में टंगे एक बड़े शीशे में देखते हुए अपने बालों में कंघी करने लगा। अरे अचानक उस शीशे में उसे दुबे जी का चेहरा दिखाई दिया। वह तो चौंक गया और पीछे मुड़कर देखा तो पीछे दुबे जी थे ही नहीं। फिर वह डरते डरते शीशे की ओर मुड़ा तो शीशे में दुबे जी का चेहरा नहीं दिखा। वह एकदम से परेशान हो गया और थोड़ा डरते हुए अपनी खाट की ओर बढ़ने लगा। खाट के पास पहुंचकर क्या देखता है कि दुबे जी तो अपनी खाट पर सोए हैं। अब तो उसकी सिट्टी पिट्टी गुम, क्योंकि जब वह आया तो दुबे जी कमरे में नहीं थे और अंदर से उसने दरवाजे की सिटकनी भी तो लगा दी थी, तो फिर दुबे जी अंदर कैसे आए? वह उस समय इतना डर गया कि बिना दुबे जी को जगाए रूम से बाहर निकल गया और बगल वाले सहपाठी के रूम में चला गया। पर उसकी बेचैनी कम होने का नाम ही नहीं ले रही थी और उसे यह भी लग रहा था कि यह बात अगर वह किसी से बताता है तो कहीं लोग उस पर हंसने न लगें, उसका मजाक न बना दें। खैर, वह कोई बहाना बनाकर उस सहपाठी को अपने कमरे में लेकर आया और बात करते करते हिम्मत करके दुबे जी को जगाया। जब दुबे जी जगे तो उनसे थोड़ा दूर रहते हुए ही उसने दुबे जी से कहा कि सकी तबीयत ठीक नहीं लग रही है, उसे तेज बुखार है, इसलिए वह एक हफ्ते के लिए गांव जा रहा है। इससे पहले कि दुबे जी कुछ समझें या उस रूम में आया हुआ उसका सहपाठी कुछ समझे, वह धीरे से अपना एक छोटा बैग उठाया और तेजी से कमरे से निकल गया। दुबे जी और उसका सहपाठी बस एक दूसरे को देखते ही रह गए और चाहकर भी उसे जाने से रोक नहीं सके। खैर, एक हफ्ते का समय बीत गया और दुबेजी का डरा सहमा रूम पार्टनर फिर से हॉस्टल में आ गया। पर अब वह भी कमरे में कम ही रहता और कोई न कोई बहाना बनाकर बगल में रह रहे सहपाठियों के कमरों में चला जाता या पुस्तकालय में। रात को जल्दी से खाना बनाकर खा पी कर कोई पुस्तक आदि लेकर सोने के लिए भी अब वह किसी सहपाठी के कमरे में ही चला जाता, पर पूरी कोशिश करता कि उसे दुबेजी के साथ न रहना पड़े। एक दिन तो दुबेजी के रूम पार्टनर पर ऐसा डरावना भयावह तुषारपात हुआ कि डर के मारे उसकी शरीर कांपने लगी और वह अपने आप को संभाल नहीं पाया और बेहोश होकर गिर पड़ा। साथ ही उसके आसपास के कमरे में रहने वाले बच्चों के चेहरे पर भी हवाइयां उड़ने लगीं और सब के सब भयभीत हो गए। चिल्लाहट रुदन मच गया। हुआ यह कि एक दिन दुबेजी का रूम पार्टनर सुबह सुबह अपने कुछ सहपाठियों को अपने रूम पर बुला लिया था और सबके लिए चाय रहा था। दुबेजी सुबह सुबह ही बिना बताए कहीं निकल गए थे। अचानक दुबेजी के उस रूम के दरवाजे पर अस्पष्ट शोरगुल सुनाई दिया। फिर कमरे के दरवाजे को बाहर से कोई तेजी से भड़बड़ाने लगा। फिर दुबेजी के रूम पार्टनर से दरवाजा खोला तो क्या देखता है कि दरवाजे पर उसके हॉस्टल के ही डरे सहमे कुछ बच्चे और दुबेजी के पिताजी और और उनके बड़े भाई खड़े ही हैं। दुबेजी के पिताजी की आंखों से आंसू झर रहे थे और उनके बड़े भाई के चेहरे पर भी असीम मायूसी छाई हुई थी। दुबेजी का रूम पार्टनर इन दोनों को पहचानता था, अस्तु उसने आगे बढ़कर इन दोनों को प्रणाम किया और मायूस होकर ही बोला कि दुबेजी तो अभी कमरे में नहीं है, सुबह सुबह ही कहीं चले गए, आधे एक घंटे में आ जाएंगे, तब आप लोग अंदर आकर बैठिए, चाय पीजिए। ये सारी बातें दुबेजी का रूम पार्टनर स्थिति को भांपने की कोशिश करते हुए एक ही सांस में बोल गया। रूम पार्टनर की बात सुनकर वहां खड़ी उदास डरी भीड़ में से कोई कुछ बोले उसके पहले ही दुबे जी के पिताजी रोते हुए बोल पड़े, नहीं बेटा, वह कैसे आ सकता है, वह तो अब इस दुनिया में रहा ही नहीं। हम लोग तो उसका सामान लेने आए हैं और कॉलेज को खबर करने। इतना कहते हुए दुबेजी के पिताजी और भी फफक कर रो पड़े। उनकी बात सुनते ही दुबेजी के रूम पार्टनर का शरीर पूरी तरह से कांपने लगी तथा दुबेजी के बड़े भाई रोते हुए बोल पड़े कि यहां से घर जाने के दो दिन ही बाद दुबे मोटरसाइकिल से एक रिश्तेदार के साथ कहीं जा रहा था। पता नहीं कैसे उसकी मोटरसाइकिल एक तेज आते ट्रक से टकरा गई थी और वह ऑन स्पॉट ही काल के गाल में समा गया था। इतना कहते ही वे फफक कर रो पड़े और पता नहीं उनकी बात दुबेजी का रूम पार्टनर पूरा सुन पाया था या नहीं, वह तो बेहोश होकर गिर पड़ा था। बाकी सारे बच्चों को भी ठकुआ मार गया था और उन सबकी आंखों में आंसू आ गए थे। अधिकांश बच्चे कांप भी रहे थे। बच्चों के दिमाग में बार बार यही बात चल रही थी कि क्या वे लोग टेन फिफ्टीन दिन से किसी भूत के साथ रह रहे थे? क्या उनके हॉस्टल में जो लड़का रह रहा था वह आत्मा थी? क्या वह दुबेजी का भूत था? खैर, उस दिन के बाद से दुबे भाई का भूत फिर कभी हॉस्टल में नहीं आया। पर कई महीनों तक हॉस्टल के सारे बच्चे खौफ में जीते रहे और दुबे भाई के रहने वाले कमरे में ताला लटकता रहा। लोग कहते रहे कि दुबे भाई को अपने हॉस्टल से बहुत ही लगाव था, इसलिए स्वर्गीय होने के बाद भी वे हॉस्टल का मोह छोड़ ना सके। अब खुद सोचिए कि दुबे जी के रूम पार्टनर पर क्या बीती होगी या बीत रही होगी, जो एक आत्मा के साथ 15 दिनों तक एक ही कमरे में रहा। यह घटना सही है या गलत, यह मैं नहीं कह सकता, क्योंकि मैंने यह घटना अपने क्षेत्र के कुछ लोगों से सुनी है। खैर, भगवान दुबे भाई की आत्मा को शांति और मोक्ष प्रदान करें। कहानी पसंद आई हो तो दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।